हेलो दोस्तों, मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज बनाएंगे आलू और मेथी का पराठा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पराठे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने गेहूं का आटा लिया है। आटा अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं, जितने पराठे बनाने हैं उस हिसाब से आटा ले सकते हैं। आटा लेने के बाद में अब इसमें डाल देंगे मेथी। मेथी का डठा को हटा लेंगे और बारीक बारीक काट के मेथी डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक ध्यान से डालना है, आगे आलू के मसाले में भी नमक ही डालेंगे तो इसलिए थोड़ा ध्यान से डालना है। तो अब हल्का सा गुनगुना पानी से आटे को लगा लेना है, जैसे रोटियों को लिए आटे लगाना है वैसे ही लगाना है। तो आटा लगा लिया है। आटा लगाने के बाद में अब इसमें थोड़ा सा घी लगा के और दोबारा से मल के 10 से 15 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देते हैं। तो आटा सेट हो इतना यहाँ पे आलू का मसाला बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने 5 से 6 आलू लिए हैं। आलूओं को छील लिया है और छीलने के बाद में हाथ से क्रश कर लेंगे और कद्दूकस भी कर सकते हो। तो अब इसमें मसाला डालेंगे। मसाला में यहाँ पे मैंने लिए है 3 से 4 हरी मिर्च बारीक कटी हुई और 1 चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और 1 चम्मच धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार नमक और 1 चम्मच से थोड़ा कम आमचूर पाउडर और अब अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो मिक्स करने के बाद में आटे अच्छे से सेट हो गया है। तो अब लोइयाँ बना लेंगे। लोई अपने हिसाब से नॉर्मल जैसे आप पराठे बनाना चाहते हो उस हिसाब से आप लोई ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने नॉर्मल आटा लिया है। तो अब लोई बनाने के बाद में अब कटोरी शेप दे लेंगे। कटोरी शेप में बना के अब इसमें मसाला डाल देंगे। जितना मसाला आप डालना चाहते हो उतना 1 चम्मच या 2 चम्मच मैंने अच्छी तरह से भर के डाल दिया है। और अब ऊपर से थोड़ा ऊपर से हल्का हल्का दबा के लॉक कर देंगे। लॉक करने के बाद में हथेलियों से फिर से गोल गोल घुमा लेंगे और हल्का हल्का सा दबा देंगे। और अब चकले के ऊपर सूखा आटा लगा के रोटी या पराठे को रोटी की तरह हल्का हल्का हाथ से बेल लेना है। अगर हाथ ज़्यादा दबा के बेलोगे तो नीचे से मसाला निकल जाएगा। हल्का हल्का हाथ से दबा के पराठे को बेल लेना है। तो यहाँ पर मैंने 2 पराठे बना के रेडी कर लिया है। इसी तरह से आपको एक पराठे और बना के बता रही हूँ। तो इसी तरह से आप गोल शेप देना है और गोल शेप दे के और इसमें मसाला भर देंगे। और मसाला डालने के बाद में अब ऊपर से अंगूठे से दबा के हल्का हल्का लॉक कर देंगे और फिर से गोल घुमा के हल्का सा दबा के और पराठे को बेल लेना है। तो अगर दोस्तों आपको आलू मेथी पराठे की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसी तरह से सभी पराठे बना के रेडी कर लेंगे। तो अब गैस के पास चलते हैं। गैस के ऊपर कढ़ाई रख, सॉरी, तवा रख दिया है गर्म होने के लिए। तवा रखने के बाद में अब गैस को मीडियम टू स्लो पर रखेंगे और अच्छी तरह से पराठे को सेक लेंगे। एक साइड से सेकने के बाद में अब पराठे को पलट देंगे। पलटने के बाद में अब हल्का हल्का घी लगा देंगे और घी की जगह आप जिसमें तेल में बनाना चाहते हो तेल में बना सकते हो। तो यहाँ पर मैंने घी लिया है और अब इसके ऊपर अच्छी तरह से दोनों साइड से घी लगा देंगे और घी लगाने के बाद में हल्के हल्की चम्मच को घुमाते रहेंगे और पराठे अच्छी तरह से फूल जाएगा जैसे गुब्बारों की तरह। और मीडियम टू स्लो गैस रखेंगे तो इससे पराठे खस्ता और करारा बनेगा। तो एक बार आप ये पराठे की रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिए, पराठे एकदम खस्ते और करारे बनेंगे। तो देखिए अच्छी तरह से पराठा फूल गया है। तो अब इसको प्लेट में निकाल लेंगे। तो इसी तरह से एक पराठे और सेक के दिखाती हूँ। और गैस को मीडियम टू स्लो ही रखना है। हल्का सा नीचे की साइड से सेकने के बाद में अब उसको पलट देना है और पलटने के बाद में अब इस पर घी लगा देंगे और साइड कर भी घी छोड़ देंगे तो नीचा से अच्छा सा खस्ता सा बन जाएगा। तो अब दूसरी साइड से पलट देंगे और दूसरी साइड भी अच्छे से घी लगा देंगे। और देखिए अच्छी तरह से पराठा फूल गया है। तो आपको ये पराठे की रेसिपी कैसी लगी है कमेंट्स करना और वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो ठंड का मौसम आ गया है तो पराठे बना के ज़रूर ट्राई कीजिए। तो इसी तरह से सारे पराठे बना के तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने पराठे बना के तैयार कर लिया है और अब यहाँ पे एक थाली में सर्व कर दिया है दही और अचार पराठे। तो पराठे की थाली बन के तैयार हो गई है। तो आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो कमेंट्स करना और वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।